पहाड़ों के सुंदर रास्ते हमेशा एक आकर्षक दृश्य प्रदान करते हैं। ये रास्ते अपनी प्राकृतिक सौंदर्य के लिए प्रसिद्ध होते हैं और इन्हें यात्रियों की पसंदीदा स्थलों में से एक माना जाता है। पहाड़ों के सुंदर रास्ते पर चलते हुए हम प्रकृति के साथ संबंधित कई रोमांचक अनुभव कर सकते हैं। इन रास्तों पर चलने से हमें पहाड़ी वनों, बगीचों, नदियों, झरनों, झीलों आदि का आनंद मिलता है। पहाड़ों के सुंदर रास्तों पर यात्रा करने से हमें स्वच्छ और प्राकृतिक वातावरण का आनंद मिलता है। ये रास्ते हमें प्रकृति की सुंदरता का अनुभव करने का मौका देते हैं और हमें शांति और स्थिरता की अनुभूति होती है। इस प्रकार पहाड़ों के सुंदर रास्ते हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। ये रास्ते हमें सुंदरता, शांति, स्थिरता और सकारात्मकता का अनुभव करने का मौका देते हैं। इसलिए हमें इन रास्तों पर यात्रा करनी चाहिए और पहाड़ों की प्रकृति का आनंद लेना चाहिए। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका इस चैनल पे। फिलहाल आप देख रहे हैं हमारा नैनीताल सीरीज के सिक्स्थ एपिसोड। इस एपिसोड में हम स्कूटी राइड के साथ साथ प्रकृति के इन नजरों को एहसास करेंगे, तो वीडियो पे बने रहिए। दोस्तों, आज आपको एक सबसे बेस्ट रास्ता के बारे में बताएंगे। जहां हम जा रहे थे वो रास्ता कोई सुनहरा सपना से कम नहीं। वैसे ये एक ऑफबीट रास्ता है जहां सीजन के अलावा नॉर्मली ये रास्ते पे कोई नहीं जाता। हमें पता नहीं था इसके बारे में। हम पहले नैनीताल से होकर रामगढ़, नथुआ खान से होकर मुक्तेश्वर जाना था, तो गूगल मैप्स में भी यही रास्ता दिखाया। जैसे ही हम इस रास्ते में एंट्री किए तभी से रास्ता का हाल बहुत खराब था। पहले तो हमें बहुत डर लगा क्योंकि हम पहली बार इस रास्ते पे जा रहे थे। सुनसान रास्ता, आसपास कोई लोग नहीं, दूर दूर तक खाली घना जंगल। इतनी सन्नाटा के बीच सिर्फ हवा ही महसूस हो रहा था। पहाड़ को जीवंत बनाने के लिए जरूरी मुख्य तत्वों में पेड़ और पानी दोनों आवश्यक है। वृक्ष से पानी, पानी से अन्न तथा अन्न से जीवन मिलता है। जीवन को परिभाषित करने के लिए जीव और वन दोनों जरूरी हैं। जहां वन होता है वहीं जीव होते हैं। इनके बिना पहाड़ अधूरा और कमजोर है। पेड़ पहाड़ की आंतरिक व बाह्य संरचना में अहम भूमिका निभाता है। वो कंकड़ पत्थर वाला रास्ता, वो ठंडी सी हवा, वो एहसास हम अपने जीवन में कभी नहीं भूल पाएंगे।
इतना सुनसान जंगल के बाद एक गांव आया जिसका नाम शीतला गांव था। यकीन मानिए ये गांव उत्तराखंड के सबसे सुंदर और कम जानने वाले जगहों में से एक है। छह हज़ार फीट की ऊंचाई पर स्थित शीतला गांव में औपनिवेशिक शैली के बंगले पर्यटकों के बीच प्रसिद्ध हैं। शीतला अपने हरे भरे जंगलों, बगीचों और पंचाचूली, त्रिशूल और नंदा देवी सहित Himalaya की बर्फीली चोटियों के विस्तार के कारण एक सुंदर पर्यटन स्थल है। पहाड़ी जीवन की कठिनाई इस बात से लगाई जा सकती है कि जहां पर पहाड़ होंगे वहां पर यातायात के साधन लोगों को उपलब्ध करवाना कठिन हो जाता है। जहां मैदानी इलाकों में सड़क बनवाने में कुछ महीनों का समय लगता है, वहीं पहाड़ों में इसी काम को करने में दो से पाँच साल लग जाते हैं। पहाड़ी लोगों का जीवन भी इसी प्रकार कष्टप्रद है, मगर पहाड़ी लोग कभी इस बात से शिकायत नहीं करते। किसी ने सही कहा है, जिंदगी जिंदादिली का नाम है। जब हम इस रास्ते पे नहीं आए थे तब तक हमारे मन में एक छुपी हुई अहंकार सी थी कि हमारे शहरों में इतने अच्छे रास्ते होते हैं, मगर अब जैसे ही हम ये सफर पूरे किए हमें हमारे गलती का एहसास हो रहा है। शायद भगवान ने भी इसीलिए हमें यहाँ पर भेजे। सही में प्रकृति हमें बहुत कुछ सिखाता है। इस बार हम इंसान सही में प्रकृति के प्रेम में पड़ गए। यात्रा का आनंद नई चीजों की खोज में आता है। अपने पैर किसी ऐसी जगह पर रखना जहां आप पहले कभी नहीं गए हो, अपने साथ खोज की तेजी और अपनी दुनिया की सीमाओं को पीछे धकेलने का आनंद लेकर आता है। लेकिन जब कोई उस नई सीमा पर पहुंचता है तो आपकी खोज की यात्रा शुरू करने के लिए दूसरों की तुलना में बेहतर तरीके होते हैं। इन चरणों का पालन करें और दुनिया को एक नई रोशनी से देखें। नथुवाखान से लेकर मुक्तेश्वर का ये पंद्रह किलोमीटर का सफर किसी फिल्म का सीन से कम नहीं। अगर जीवन में मौका मिला तो हम फिर यहाँ आएंगे। खैर, आज का वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो में हम आपको मुक्तेश्वर के एप्पल गार्डन पे लेके चलेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद।